माराठा आरक्षन को लेकर सरकार ताकत से लड़ेगी विधान परिसद में गुरुवार को माराठा आरक्षन का मामला एक बार फिर से गुंजा मुख्यमंतरी एकनाश्टिंदे ने सदन को आसवाशन दिया कि या मामला सुप्रीम कोच में चल रहा है और सरकार मजबूती के सा लड़ेगी उन्होंने आगे कहा कि बजट सत्र के बाद वे वकीलों की टास्क फोर्क्स के साथ बैठा करेंगे गुरुवार को विधान परिसद में कॉंग्रेस के सदसे भाई जगताप ने ध्यानाकर्शन प्रस्ताव के माध्यम से माराठा आरक्षन बहाली का मुद्दा भाई के पूछे प्रशनों का उत्तर देते हुए मुख्यमंतरी शिंदे ने कहा कि माराठा समाच को आरक्षन दिलाने के लिए हम हर संभव कोशिश करेंगे सुप्रीम कोच में अपनी बात को मजबूती से रखने के लावा केंदर सरकार से मदद लेंगे वे खुद दिली जाकर वकीलों के टास्क फोर्स के साथ बैठा करेंगे उन्होंने यह भी कहा कि मुझे विश्वास है कि हम सुप्रीम कोच में मराठा आरक्षन की लड़ाई जीतेंगे मुख्यमंतरी ने कहा कि सुप्रीम कोच की और से मराठा आरक्षन रद्ध होने से पहले चैनित हुए 15 1553 अभियर्थी को न्युक्ति के लिए अधी संख्य पद का स्रीजन किया गया है इसके अलावा मराठा आरक्षन बहाल होने तक मराठा समाज को OBC समाज के तर्च पर विभिन्य सहुलितों को लागू रखा जाएगा